Salaam alaikum everyone मैं हूँ Rabia और वेलकम बाग टु माइ चानल gözcks Come a 350 वीडियो में हम designer sleeves बनाना सिखेंगे और designer neck बनाना सिखेंगे तो चलिए वीडियो को start करते है मैंने इस वीडियो में same measurements लिया है जो पिछली वाली वीडियो में लिया था और मैंने सेम पेपर कटिंग ली है जो हमने पिछली वाली वीडियो में यूज करी थी मैंने ये वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड किया है तो ये वीडियो का पार्ट वन है ये कपड़े की कटिंग स्टार्ट करते है मैंने यहां फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और इसके उपर मैंने बैक पाट रखा है पेपर कटिंग का और साइड में मार्जिन छोड़ी है देडिंच की और लंबाई बड़ा ली है और उसके अंदर भी मैंने मार्जिन एड़ की है अब हम यहां पे इसे कट कर लेंगे फैब्रिक कट करने के बाद मैंने इसमें से एक पार्ट अलग कर दिया बैक वाला अब मैंने फ्रन पार्ट लिया है इसमें का एक पीस और उसे प्लेस आउट करके फ्रन वाला शेप दे दिया है झाल झाल यहाँ पर हम अस्तिन कट करेंगे मैंने पहले वाली जो अस्तिन कट करीती सेम वही मैंने यहाँ पर ली है हम इसमें इसकी लंबाई बढ़ाएंगे अस्तिन की और इसे ही प्लेस आउट करके इसी की मदद से कट करेंगे तो यहाँ पे मैंने drawing paper लिया है drawing paper को 2 fold किया है और यहाँ पे मैंने astin रग दी है इसी astin को हम यहाँ पे trace out करेंगे यहाँ पे मैंने लंबाई 9 इंच कर दी है उसमें 1 इंच एक्स्ट्रा बड़ा लिया है margin के वास्ते और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे नीचे की तरफ मैंने गोलाई ली है गोलाई का हाफ करके उसके अंदर भी मैंने मार्जिन एट कई है मैंने यहाँ पे कटिंग कर ली है कटिंग करने के बाद अब हम इसे ओपन करेंगे open करने के बाद center में एक line draw करेंगे line draw करने के बाद अब हम इसे half में fold करेंगे half fold करने के बाद हम और एक एक fold करेंगे बिल्कुल इस तरीके से और फिर हम half वाले session के side एक inch extra लेके और जहाँ पे हमने half fold यानि four fold किया था हमारा वहाँ पे हम इसे curve shape की मदद से ड्रॉ करेंगे french curve की मदद से जो हमने curve line draw करी है वहाँ पे हम देड़ देड़ inch का निशान लगाएंगे आप चाहो तो 1 inch का भी निशान लगा सकते हो अगेन हम तो हम यहाँ पे line draw करेंगे curve shave में french curve की मदद से वहाँ पे हमारी line end हो गई है seam allowance के side पे वहाँ पे हम half inch या पौना inch का margin दे के cut करेंगे झाल बिल्कुल इसी तरह से हम कटिंग करेंगे अब हेम फाब्रिक लेंगे फाब्रिक को अपन करेंगे इसके ओपर हमारी कटिंग रखेंगे कटिंग रखने के बाद अब हम उसमें बीज बीच में गैप छोड़ेंगे और पीमप की मदद से इसे सेट्ट करेंगे झाल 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 बिल्कुल इसी तरीके से और फिर सेट अप करने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे यहीं सेम प्लेस करके हम इसकी दूसरी वाली आस्तिन भी कट कर लेंगे झाल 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 में इन इस वीडियो, I hope